दोस्तों, यदि आपको घूमना पसंद है तो आज हम लोग एक ऐसे प्लेस पे चलने वाले हैं जो कि धार्मिक स्थल है Pandharpur, और एकदम कम बजट में 350 रुपये में हम लोग Pandharpur में घूमने जाने वाले हैं। तो हमारा जर्नी स्टार्ट होता है मुंबई से। हम लोग मुंबई से स्टार्ट करते हैं और इसके बाद Pandharpur के लिए निकल जाते हैं यहाँ से। यदि आप किसी और प्लेस से आ रहे हो तो आपको डायरेक्टली Pandharpur पहुंचना पड़ेगा ट्रेन का टिकट लेकर। मैं इस वीडियो के अंदर मैं आपको साथ में लेके चलूंगा मुंबई से Pandharpur. तो अभी हम लोग यहाँ से दादर स्टेशन के लिए निकलते हैं और दादर स्टेशन से हम लोग टिकट लेंगे Pandharpur के लिए, वो भी जनरल डब्बे के लिए, जो कि टिकट का कॉस्ट देखते हैं कितना है। तभी हम लोग टिकट काउंटर पे चलते हैं। टिकट के लिए काफ़ी भीड़ लगी हुई है, तो यहाँ से हम लोगों ने टिकट ले लिया। अभी टिकट लेने के बाद टिकट का प्राइस जो है 140 रुपये है, मतलब 140 रुपये में हम लोग Pandharpur पहुंच जाएंगे। तो जनरल डिब्बे में भीड़ तो काफ़ी बहुत सारी है। फाइनली टिकट लेकर दादर से Pandharpur एक्सप्रेस में हम लोग बैठ गए। अभी ट्रेन चलना स्टार्ट हो गई है। फेस्टिवल का सीजन होने की वजह से ट्रेन में काफ़ी भीड़ है, फिर भी हम लोग को बैठने के लिए सीट मिल गई है। आखिरकार 8.5 घंटे का सफ़र कर कर हम लोग फाइनली Pandharpur पहुंच ही गए।
कुठे जायचं?
Pandharpur स्टेशन से अभी हम लोग को मंदिर के लिए निकलना था, कृष्ण और रुक्मणी मंदिर के लिए। Pandharpur स्टेशन के बाहर निकलने के बाद हम लोग रिक्शे खोजने स्टार्ट किए। फिर एक रिक्शे वाले अंकल मिले जिन्होंने बोला कि 20 रुपये में विट्ठल और रुक्मणी मंदिर के पास हम लोग को छोड़ देंगे, तो आपको यहाँ से 20 रुपये में रिक्शे लेके डायरेक्टली मंदिर के लिए निकल जाना है।
फाइनली हम लोग मंदिर के 200 मीटर दूरी पे पहुंच गए। वहां से हम लोग रहने के लिए सबसे पहले खोजने लगे कि कहाँ पर रहेंगे। हम लोग के पास में एक आश्रम दिखा, बट यहाँ पर रहने के लिए आपको पूरे फैमिली के साथ जाना पड़ेगा। यदि आप पूरे फैमिली के साथ जाओगे तो यहाँ पे आपको सस्ते में रूम मिल जाएगा। अदरवाइज आपको बहुत सारे ऐसे रूम मिल जाएंगे जहाँ पर आप 200-300 रुपये में पूरे दिन भर रह सकते हो। तो हम लोग 3 लोग थे, 3 लोग मिलकर एक रूम ले लिए, 300 रुपये में हम लोग को रूम मिल गया। एक घंटे रूम में फ्रेश होने के बाद हम लोग रूम से निकल गए दर्शन करने के लिए। मंदिर की तरफ हम लोग निकल गए। मंदिर में दर्शन करने के लिए 2 लाइन लगती है, एक मुख दर्शन होता है, एक चरण दर्शन। चरण दर्शन के लिए आपको काफी लंबी लाइन लगानी पड़ेगी, मुख दर्शन आपको आधे घंटे में हो जाएगा। दर्शन करने के लिए बहुत दूर दूर से भक्त यहाँ पर आते हैं और आपको मोबाइल ले जाना अलाउड नहीं होता है मंदिर के अंदर। तो आपको मोबाइल को रखने के लिए आपको एक लॉकर मिलेगा जहाँ पर आपको मोबाइल अपना रख देना पड़ेगा। यहाँ पर Pandharpur का श्री विट्ठल और रुक्मणी माता का मंदिर ये है। इसके पीछे बहुत बड़ी मान्यता है। ऐसा माना जाता है कि एक बार रुक्मणी माता नाराज होकर यहाँ पर आ गई थी, तो उनको मनाने के लिए भगवान कृष्ण ने ही विट्ठल का रूप लिया था। और इसके पीछे अलग अलग बहुत सारी मान्यताएं हैं और बहुत प्राचीन मंदिर है। यहाँ पे घूमने के लिए लोग बहुत दूर दूर से आते हैं। ये Pandharpur का प्लेस मुझे बहुत अच्छा लगा। यदि आप कभी घूमने का प्लान बना रहे हो तो जरूर घूम कर आइए। आपके पास 400 से 500 रुपये है और आपको यदि ज़्यादा खर्चे नहीं करना है तो आप 400 से 500 के बजट में आराम से घूमकर यहाँ पर आ सकते हो। इस मंदिर से 200 मीटर की दूरी पे आपको चंद्रभागा नदी है, जहाँ पर Pundalik Mandir है। आप नदी के किनारे भी जाकर घूम के आ सकते हैं। Thank you so much.